दोस्तों, ऐसी बहुत सी चीजें हैं जो हम सदियों से करते चले आ रहे हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि हाथ जोड़कर नमस्कार करना, बड़ों के पैर छूना, मंदिर की घंटी बजाना आदि हम सिर्फ संस्कृति के हिसाब से नहीं करते, बल्कि इनके पीछे वैज्ञानिक कारण भी है। हेलो दोस्तों, मैं हूं सुबोध और आप देख रहे हैं Gyan Manthan. आज हम आपको अपने इस वीडियो में बतला रहे हैं ऐसी ही 20 बातें जो कि हमारी संस्कृति विज्ञान से जुड़ी हुई है। बतला रहे हैं आपको इनसे जुड़े कुछ ऐसे वैज्ञानिक कारण जो आपको हैरान कर देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला तथ्य है नमस्ते कहकर अभिवादन करना। दोस्तों, हिंदू संस्कृति में लोग अपने हाथ जोड़कर लोगों का अभिवादन करते हैं, जिसे हम नमस्कार कहते हैं। इसका मतलब लोगों को सम्मान देना है। इसके पीछे एक वैज्ञानिक कारण है। जब हम नमस्कार करते हैं तो हमारे हाथों की हथेलियां आपस में जुड़ती है, जिससे अंगुलियों के माध्यम से एक प्रेशर पैदा होती है जो हमारी याददाश्त को मजबूत बनाने में सहायक होती है। दूसरा तथ्य है, भारतीय महिलाएं पैर में बिछुआ क्यों पहनती है। पैरों में बिछुआ यानी कि साधारण बोलचाल की भाषा में जिसे बिछिया कहा जाता है, उसका पहनना शादीशुदा महिलाओं का आइडेंटिफिकेशन ही नहीं बल्कि इसके पीछे एक वैज्ञानिक कारण भी है। पैर की दूसरी अंगुली नर्व के माध्यम से यूटेरस और दिल से जुड़ी होती है। बिछुआ पहनने से प्रेशर के द्वारा यूटेरस मजबूत बनता है और पीरियड के दौरान होने वाले ब्लड सर्कुलेशन को सही तरीके से चलाने में यह मददगार होता है। चांदी एक अच्छा कंडक्टर है, इसलिए चांदी की बिछुआ यानी पहनना ज्यादा फायदेमंद साबित होता है। तीसरा तथ्य है नदी में सिक्के फेंकना। दोस्तों, साधारण रूप से नदी में सिक्के फेंकने को गुडलक माना जाता है, लेकिन इसके पीछे एक वैज्ञानिक सच भी छिपा है। वर्तमान समय में जिस तरह से स्टील के सिक्के बनते हैं, प्राचीन काल में कॉपर के सिक्के बना करते थे। कॉपर हमारे शरीर के लिए बेहद आवश्यक धातु है जो पानी में घुलकर हमारे शरीर में प्रवेश करता है। हमारी संस्कृति विज्ञान से जुड़ी हुई चौथा तथ्य है माथे पर बिंदी लगाना। माथे पर दो भौहों के बीच एक नर्व पॉइंट होता है जिसे आज्ञा चक्र कहा जाता है। यह पॉइंट हमारी एकाग्रता को नियंत्रित करता है। इस पॉइंट पर बिंदी लगाने से एकाग्रता शक्ति संतुलित होती है। पांचवा तथ्य है मंदिर में घंटी बजाना।
दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार मंदिर में प्रवेश करने से पहले घंटी बजाने से सभी बुरी शक्तियाँ दूर होती है, लेकिन इसका एक वैज्ञानिक कारण भी है। वैज्ञानिकों के अनुसार हमें पूजा करने से हमारे मन को एकाग्रता मिलती है और इसकी आवाज से हमारे शरीर के हीलिंग सेंटर एक्टिवेट होते हैं। इनसे जुड़ा छठा तथ्य है, हम तीखा खाने के बाद मीठा क्यों खाते हैं? हमारे पूर्वज खाने के बाद मीठा खाते थे। इसके बारे में भी एक वैज्ञानिक राज है। इसके अनुसार इससे हमारे पाचक रस और एसिड एसी एक्सिटेड होकर हमारा डाइजेशन अच्छी तरह से चलाते हैं। सांस्कृतिक विज्ञान से जुड़ा सातवां तथ्य है, हाथ पैरों में मेहंदी लगाना। दोस्तों, मेहंदी एक औषधीय हर्ब है जिसे लगाने से हमारा शरीर ठंडा रहता है और शादी के समय इसे लगाने से वर वधु तनाव मुक्त महसूस करती है। आठवां तथ्य है, खाना खाते समय पैर समेट कर बैठना। दोस्तों, जब हम दोनों पैरों को समेट कर बैठते हैं तो इसे योगासन की भाषा में सुखासन कहा जाता है। इस अवस्था में बैठकर खाने से हम सबको शांति मिलती है, जो हमारे डाइजेशन के लिए बहुत मददगार होती है। नौवां तथ्य है, सोते वक्त उत्तर दिशा की तरफ सर ना करना। इसके पीछे यह मान्यता है कि उत्तर की ओर मरे हुए लोगों को लिटाया जाता है, लेकिन वैज्ञानिक मानते हैं कि पृथ्वी में बहुत बड़ा मैग्नेटिक फील्ड है। मानव में भी एक मैग्नेटिक फील्ड होता है। अगर आप उत्तर की तरफ सोएंगे तो हमारा शरीर और पृथ्वी एक दूसरे के अट्रैक्शन सेंटर में होंगे, जिससे ब्लड प्रेशर और हेडेक होने की संभावना अधिक होती है। इसलिए उत्तर की तरफ सर करके हम लोगों को नहीं सोना चाहिए। सांस्कृतिक विज्ञान से जुड़ा दसवां तथ्य है, कान में छेद करना। पश्चिम देशों में इसे फैशन के तौर पर देखा जाता है, लेकिन भारतीय संस्कृति में इसकी महत्वपूर्ण उपयोगिता है। भारतीय फिजिशियन और फिलोसफर्स के अनुसार ऐसा करने से मनुष्य की सोचने व समझने की क्षमता का विकास होता है। ग्यारहवां तथ्य है, सूर्य नमस्कार करना। हिंदू परंपरा के अनुसार सुबह सूर्य को जल चढ़ाकर उनकी पूजा की जाती है। इसके पीछे वैज्ञानिक कारण है। वैज्ञानिकों के अनुसार सूर्य को जल देते समय सूर्य की किरणें जल से होकर हमारी आंखों पर पड़ती है, जिससे हमारी आंखें स्वस्थ होती है। बारहवां तथ्य है, सर पर चोटी रखना। दोस्तों, हिंदू धर्म में लोग अपने सर के बीच में चोटी रखते हैं। आयुर्वेदाचार्यों ने कहा है कि हमारे सर के बीच एक सेंसिटिव स्पॉट होता है, जो नर्व का मिडिल सेंटर होता है और चोटी रखने से वह सुरक्षित रहता है। तेरहवां तथ्य है, व्रत रखना। भारत में व्रत को आस्था से जोड़कर देखा जाता है, लेकिन वैज्ञानिक मानते हैं कि मानव शरीर में होने वाले अधिकांश रोगों का मुख्य कारण डाइजेस्टिव सिस्टम है। डाइजेस्टिव सिस्टम में टॉक्सिक मटेरियल का जमा होना होता है। इस प्रकार व्रत रखने से हमारे डाइजेस्टिव ऑर्गन को आराम मिलता है और टॉक्सिक मटेरियल की मात्रा भी कम होती है, जिससे हमारा शरीर स्वस्थ होता है। सांस्कृतिक विज्ञान से जुड़ा चौदहवां तथ्य है पैर छूना। दोस्तों, हिंदू धर्म में इसे आस्था और संस्कार के रूप में देखा जाता है, लेकिन जनाब इसके पीछे भी एक वैज्ञानिक कारण है। पैर छूने से दो शरीरों के बीच पैर व हाथ के माध्यम से एक सर्किट बनता है, जिससे शरीर में कॉस्मिक एनर्जी का आदान प्रदान होता है। सांस्कृतिक विज्ञान से जुड़ा पंद्रहवां तथ्य है महिलाओं को सिंदूर लगाना। दोस्तों, भारत में सिंदूर लगाना शादीशुदा महिलाओं की पहचान है। इसका वैज्ञानिक कारण यह है कि सिंदूर को बनाने में मरकरी का प्रयोग होता है, जिसे मांग में लगाने से ब्लड प्रेशर नियंत्रित होकर महिलाओं के सेक्सुअल ड्राइव को एक्टिवेट रखता है। सांस्कृतिक विज्ञान से जुड़ा हुआ सोलहवां तथ्य है पीपल के पेड़ की पूजा करना। हिंदू धर्म में पीपल को भगवान मानकर इसकी पूजा की जाती है। इसके पीछे का वैज्ञानिक कारण को देखें तो पीपल का पेड़ अन्य वृक्षों के मुकाबले सबसे अधिक ऑक्सीजन हम लोगों को देता है, जो हमारे जीवन के लिए अति आवश्यक है। सत्रहवां तथ्य है तुलसी की पेड़ की पूजा करना। हिंदू धर्म में तुलसी को माँ कहा जाता है। इसका वैज्ञानिक कारण है कि तुलसी एक महत्वपूर्ण मेडिसिनल प्लांट है। यह हमारे इम्यून सिस्टम, कोलेस्ट्रॉल आदि को नियंत्रित करने के साथ कीड़े मकोड़ों को भी दूर भगाता है। अठारहवां तथ्य है मूर्ति पूजा करना। दोस्तों, अन्य धर्मों की अपेक्षा हिंदू धर्म में मूर्ति पूजा सबसे अधिक होती है। ऐसा माना जाता है कि मूर्ति पूजा करने से हमारा ध्यान भटकता नहीं है, लेकिन वैज्ञानिक कारण को देखें तो ऐसा करने से हमारी स्पिरिचुअल एनर्जी बढ़ती है और एकाग्रता शक्ति का भी विकास होता है। उन्नीसवां तथ्य है हाथों में चूड़ियां पहनना। महिलाओं को हाथों में चूड़ियां पहनने से उनका ब्लड सर्कुलेशन नियंत्रित रहता है और उनके शरीर से निकलने वाली ऊर्जा भी बचती है। और सांस्कृतिक विज्ञान से जुड़ा बीसवां तथ्य है मंदिर जाना। मंदिर तो हम सभी जाते हैं, लेकिन आपने कभी ये सोचा है कि इसके पीछे एक वैज्ञानिक कारण भी है? जी हाँ, वैज्ञानिकों के अनुसार मंदिर की बनावट कुछ इस तरह की होती है। पृथ्वी के उत्तर व दक्षिण पोल के द्वारा अधिक मात्रा में पॉजिटिव ऊर्जा का निर्माण होता है, जो मनुष्य के लिए बेहद लाभदायक होता है। तो आशा करता हूँ भारतीय संस्कृति विज्ञान से जुड़े तथ्यों पर बनाया गया हमारा ये वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। अगर जो आपको इस चैनल पर दी गई जानकारी पसंद आती है तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे वीडियो के बारे में कमेंट कीजिए कि आपको यह कैसा लगता है, और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए, जानते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद।